मुकुल वास्निक जी, शक्ति सिंग गोहेल जी, अमित चावडा जी, दीपक बावरिया जी, शेलेश परमार जी, जगदीश ठाकुर जी, सिदात पतेल जी, आमी यागनिक जी, लाल जी देसाई जी, हिमत सिंग पतेल जी, जिगनेश मिवानी जी, इंद्रविजे जी, इमरान केटवाला जी, ललिद भाई, लाला भाई पतेल जी, मतलब हमारे सारे के सारे सीनियर नेता और हमारे प्यारे कार्य करता बबर्शे टाइगर, आप सब का, आप सब का यहां, मैं बहुत दिल से स्वागत करता हूँ, पार्लिमन्ट हाउस में, आपने देखा होगा, कि अजीब सी बात है, बीजेपी की जो पूरी मुवम्मन्ट थी, राम मंदिर की अयोदिया की मुवम्मन्ट थी, सही बात, शुरुवात, अडवानी जी ने की थी, रत यात्रा हुई थी, उसमें आपने अडवानी जी को रत पे देखा था, कहा जाता है, कि नरेंद्र मोदी जी ने, उस यात्रा में अडवानी जी की मदद की थी, इनकी शुरुवात वहां हुई, राइट, ठीक है, रत यात्रा चली, और पार्लिमंट में मैं सोच रहा था, कि उन्होंने, राम मंदिर का इनागुरेशन किया, और राम मंदिर के इनागुरेशन में अदानी जी दिग गए, अंबानी जी दिग गए, मगर गरीब व्यक्ति वहां कोई नहीं दिखा, आपने देखा होगा, टीवी भी देखा आपने, अब उसका नतीजा बताता हूँ, पार्लिमंट में मैं यहां बैठता हूँ, इंडिया गटबंदन के हैं, है ना, मैंने उनसे पूछा कि भाईया आप मुझे एक बात समझाओ, ये बीजेपी ने अपनी पूरी पॉलिटिक्स और योदिया की पॉलिटिक्स थी, चुनाओ के पहले उन्होंने राम मंदिर का इन्योग्रेशन किया, राम भगवान को पॉलिटिसाइज करने की कोशिश की, मीडिया में फैला दिया, मैंने उनसे पूछा भाईया एक बात बताओ, यह हुआ क्या, कि उन्होंने राम मंदिर का इन्योग्रेशन किया, और इंडिया गटबंधन अयोदिया में चुनाओ जीत किया, यह हुआ क्या, और मुझे जवाब उन्होंने दिया, मैं यह जवाब आपको देना चाहता हूँ, उन्हेंने का, राहुल जी, और जिस दिन मुझे पता लगा, उस दिन मुझे यह भी मालूम था, कि मैं सिर्फ लडूँगा नहीं, इंडिया गटबंधन अयोदिया से जीतने जा रहा है, मैंने कहा, कि आपको कैसे मालूम, पूरी देश में, मीडिया में, सब जगे, राम मंदिर का इन्योग्रेशन हुआ, तो आपको कैसे मालूम, उन्होंने कहा, कि राहुल जी, जब मैं अयोदिया, मैं लोगों से बात करता था, तो मुझे अयोदिया के लोग, सिर्फ दो तीन चीज़ें कहते थे, पहली बात कहते थे, कि अयोदिया में, मंदिर बनाने के लिए, क्लीन अप करने के लिए, बहुत सारे लोगों से जमीन ली गई, बहुत सारे लोगों की दुकाने, घर तोड़े गए, और आज तक, जिन लोगों के घर चीने गए, तोड़े गए, दुकाने तोड़ी गई, आज तक उनको नरेंद्र मोधी जी ने कॉम्पनसेशन नहीं दिया, पहली बात, जहां भी वो जाता था, लोग उनसे कहते थे, हमारी जमीन चीनी गई, सरकार ने, हमें मुआवजा नहीं दिया, दूसरी बात, अयोधिया के किसानों की जमीन गई, आज तक, उनको सही मुआवजा नहीं मिला, और तीसरी बात इन्हों ने बताई मुझे, तीसरी बात राहूल जी, अयोधिया की जनता को, बहुत गुसा आया, जब उन्हों ने देखा कि, राम मंदिर के इन्योगुरेशन में, अयोधिया का एक भी व्यक्ति नहीं था, ये कारण थे, मगर मैं आपको ये काहनी क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जो मुव्मेंट, अडवानी जी ने चालू की थी, उस मुव्मेंट को, जो जिसका सेंटर अयोधिया था, उस मुव्मेंट को, इंडिया गडबंदन ने, अयोधिया में हरा दिया है, बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, मतलब इनका पूरा जो सेंटर था, वहाँ पे हमने, आप जैसे कार्य करताओने, कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करताओने, और आप जाके पूछिए वहाँ पे, समाजवादी पार्टी के किसी भी नहता से पूछ लीजिए, और वो आपको बताएगा, कि कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता, बबबर शेर जैसे हमारे साथ खड़ा हो गया था, एक इंच पीछे नहीं हटा, तो अयोदिया में, कॉंग्रेस पार्टी ने, इंडिया गडबंधन ने, इनको हराया है, तो अगला स्टेप क्या है, अब इन्होंने क्या किया, अच्छा, अंदर की बात बताता हूँ, अब यहां आया हूँ, परिवार से बात हो रही तो, अंदर की इंसाइट ट्रैक बता देता हूँ, इंसाइट ट्रैक है, उसी MP ने बताया, राहुल जी यहां पे तीन बार सर्वे हुआ था, नरेंद्र मोदी जी, वारानसी से नहीं लड़ना चाते थे, नरेंद्र मोदी जी अयोदिया से लड़ना चाते थे, उनके सर्वेयर आए, तीन बार आए, नरेंद्र मोदी जी आए, और सर्वेयर ने उनको कह दिया नरेंद्र मोधी जी अगर आप अयोधिया से लड़ेंगे आप अयोधिया में हारेंगे आप अयोधिया में मत लड़िये क्योंकि अगर आप लड़ गए आपका राजनेतिक करियर अयोधिया में खतम हो जाएगा इसलिए आयोदिया से नहीं लड़े वारा नसीर से लड़े और वारा नसी में हमने एक दो छोटी गलती कर दी नहीं तो वहां उनको निपट लेते हैं मतलब आप देखिए आयोदिया में उनी के लोगों ने उनसे कहा कि हारोगे और काशी में कितने से जीते एक लाख वोट से जीते मतलब जान बचा के निकले हैं सचाई है जैसे मैंने पार्लिमंट हाउस में कहा हमारा काम यह जो लगा रखा है मैंने आज यह यह जो चिन लगा रखता है, इसको क्या कहते हैं, अबे मुद्रा कहते हैं, यह आपका चिन है, इसको भूलो मत आप, आप आज वापिस जाओगे, अलग-अलग धर्म के लोग हो आप, हर धर्म में यह चिन आपको दिखाई देगा, गुरु नानक जी की फोटो देखिए, महवीर की देखिए, बुद्धा की देखिए, इसलाम में भी, जैसे मैंने पार्लिमेंट में कहा, दुआ मांगी जाती है, दोनों हाथ से ऐसे मांगी जाती है, आप, आप, शिवजी की फोटो देखिए, उसमें आपको यह दिखाई देगा, और इसका मतलब है, डरो मत, डर मैंने आया हूँ, इन्होंने आपके ऑफिस पे, आपके कार्यकरताओं पर आकरमन किया है, अब आपको डरना नहीं है, डराना नहीं है, इन्होंने हमारे ऑफिस पे धमका कर, ऑफिस को तोड़ कर, हमें चैलेंज दिया है, चैलेंज क्या है, गुजरात के चुनाव में मैं आपको बता रहा हूँ हम सब मिलकर इनको गुजरात में हराने जा रहे हैं जो हमने कहा और लिखके ले लो लिखके ले लो कॉंग्रेस पार्टी कि जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और बीजेपी को गुजरात में जैसे हमने हमारे बबर्शे टाइगर हराएंगे आपको सिर्फ एक काम करना है एक काम करना है आपको आपको सिर्फ गुजरात की जनता को सिर्फ एक बात बुलनी है आपको डरना नहीं है बिना डरे अगर आप बीजेपी से लड़ गए चाहे आप किसान हो मजदूर हो छोटे वियाप हमारी हो अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई बीजेपी सामने नहीं खड़ी हो पाईगे दूसरा उधारन देता हूँ आप कॉंग्रेस पार्टी को जानते हो जानते हो हमारी पार्टी में कोई डरता है कैसे मालूम कैसे मालूम हमारी पार्टी में दिल से बात कर देते हैं बड़ा सा बड़ा हो राहूल गांदी हो हमारे पार्टी के लोग कहते हैं राहूल गांदी मुझसे कहते हैं मेरे कमरे में आके कहते हैं राहुल जी यह जो आपने किया हमें अच्छा नहीं लगा कहते हैं मैं बता रहा हूं आपको और मैं कहता हूं आपने सही बोला इस बार में ने ऐसे नहीं करना था जो आप बोल रहे हो वैसे करना था हम ड़ते नहीं हैं ना हमारे कार्य करता हमें बोलने से ढड़ते हैं ना हम अपनी कार्य करता की बात सुनने से ढड़ते हैं ना हमारा कार्य करता हम से ढड़ता है अब देखिए मैं आपको रियालिटी बता रहा हूं बीजेपी में नरेंद्रमोधी बेटे हैं उनकी पूरी टीम बेटी है उनके स मतलब पूरी लीडर्शिप टीम देख लो आगे बैठी है मैं बता रहा हूं आपको अंदर की बाद बता रहा हूं इंसाइट ट्रैक दे रहा हूं कोई नहीं चाहता है मगर दम नहीं है डरते हैं अगर नरेंद्र मोधी जैसा लीडर कॉंग्रेस पार्टी में होता पूरी कॉंग्रेस पार्टी खड़े हो जाती कहते हैं नहीं हम डरते नहीं हैं हटो यहां से मगर उनकी पार्टी पे धम ही नहीं है उनके कारेकरताओं में डम नहीं है आप देखो न एक आदमी घड़ा वहां पे सब के हवा निकल गई मतलब हम ड़ते नहीं है हटो यहां से मगर उनकी पार्टी पे धम ही नहीं है उनके कारेकरताओं में डम नहीं है आप देखो न एक आदमी घड़ा वहां पे सब की हवा निकल गई मतलब कारे करता हूं की हवा निकल गई RSS की हवा निकल गई सारे लीडर्स की हवा निकल गई सच बोल रहा हूं न और हमारे मतलब छोटा सा छोटा कारे करता होता है टाइगर होता है आता है Congress President के सामने आता है राहूल गांदी के सामने आता है के तब यह मेरे दिल में यह बात है आपको ना लगे मैं तो बोल रहा हूं कि तो यह Congress Party अंग्रेजों के साथ यह खड़े हो गए थे सारे के सारे RSS वाले हम लड़े थे हम लड़े थे हम लड़े थे हमने कहा देश से हमने कहा था डरो मत डराओ मत हमने कहा था BJP के लोगे हाथ जोड़के कहा था भईया डर गए हम जो करना है कर लो तो आप अपनी हिस्ट्री समझो जो डर की भावना होती है न, वो आप में नहीं है, उनमें है और इसी के कारण, मैं आपको बता रहा हूँ, Congress Party गुजरात में जीतेगी, और गुजरात से ही नहीं Congress Party बनेगी क्योंकि Congress Party, मैं गहरी बात बोल रहा हूँ, मैं ऐसी आलतु फालतु बात नहीं करता हूँ, देखिए, Congress Party बनी कहां थी मतलब हमारे जो सबसे बड़े नेता थे, जिन्होंने रास्ता दिखाया था, आप क्या सोचते हो, जब यहां अंग्रेज राज करते थे, क्या डर नहीं था? गुजरात के व्यक्ति ने कहा था, महात्मा गांधी ने देश को कहा कि देखो, डरो मत, डराओ मत, और आग गुजरात से शुरू हुई थी, और आज अगर Congress Party है, तो वो पार्टी, वो भावना, वो सोच गुजरात से शुरू हुई थी, इसलिए जब इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा, मैंने सोचा भईया, मौका मिल गया, अब हम इनको सबब सिखाएंगे, जैसे इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा, वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं, अच्छा, अब मैंने गरों मत की बात करी, मगर एक शिकायत भी है, एक शिकायत भी है, ये भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में कमिया नहीं है, ये कहना पड़ेगा, कहना पड़ेगा, कमी क्या है, एक कार्यकर्टा ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया, कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकर्टा ने, राहुल जी, कहता है मुझे, राहुल जी, ये Congress Party में एक मुश्किल है, दो तरीके के घोड़े होते हैं, एक race का घोड़ा होता है, दूसरा शादी का घोड़ा होता है, ये आप कभी-कभी Congress Party क्या करती है, रेस के घोड़े को शादी में भेज देती है, और शादी के घोड़े को रेस में लगा देती है, तो उसने कहा, ये आप बंद करा दीजिये, रेस के घोड़े को आप रेस दोड़ाईए, और शादी के घोड़े को आप शादी में भेजिये, तो ये हमें गुजुरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको रेस में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी का गोड़े हैं जो हैं वो हैं उनको हमें शादी में बहराद में नचा देना चाहिए तो अब मेरा कहना है कि ये काम seriously करना है हम पिछले चुनाओं में आप भी जानते हो मैं भी जानते हो कि हम बीजेपी से पिछले चुनाओं में नहीं लड़े थे ठीक से नहीं लड़े थे उससे पहले चुनाओं में 2017 में हम तीन महीने कहलो चार महीने कहलो तो चार मही ने तीन मही ने हम लड़े और नतीजा आपने देखा, आपने देखा, गुजरात के सीनियर नेताओं ने मुझे बस में कहा, मैं बता रहा हूँ आपको इंसाइट ट्रैक, मुझे बस में कहा कि राहुल जी, गुजरात में हमें 40 सीटे मिलेंगी, मैंने उनसे कहा, 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं, और 16 सीट से हम चुनाव हा रहे हैं, अब 3 साल हैं, तीन महीने में, हम फिनिश लाइन तक पहुँच गए थे, तीन साल में, हम फिनिश लाइन को मतलब उदर पीछे छोड़ के निकल जाएंगे, हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ, कि आप लोग, गुजरात में, कितने साल बात, 30 साल हो गए 30 साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप मेंसे 50% अभी मान रहे हैं और 50% कह रहे हैं नहीं होगा जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और ये बागी 50% बैठे हैं उनकी माइंड बदल दो नहीं अपार हो जाएगी सरकार बन जाएगी और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि AICC की टीम राहूल गांदी मेरी बहन सारे के सारे सीनियर लेडर आपके साथ यहां खड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे आपने बहुत सहा है बहुत लाठियां खाई है बहुत अपमान हुआ है आपका गालिये खाई हैं आपने अब बहुत हो गया अब इनको हमें सबक सिकाना है और हम इनको हराने जा रहे हैं और और नफरत से नहीं महबबत से महबबत से आफ देखना महबबत से हम इनको हराएंगे कैसे क्योंकि नरेंदर मोदी जी का जो विजन था वो गुबारा जो था वो फट गया है पटाक से वो फट गया है आप सोचिए Parliament House में नरेंद्र मोधी बहां बैटे में यहां और मैंने प्राधानमंत्री जी उनके सामने कहा कि नरेंद्र मोधी जी आप एक व्यक्ति भी नहीं कह सकता हूं पता नहीं आप क्या है क्योंकि आप नहीं कहा कि मैं नान बायोलोजिकल हूं मैं biological नहीं हूँ और मेरा मेरा सीधा direct connection है इश्वर से अरे भाईया आपका direct connection है इश्वर से तो अयोधिया कैसे हार गए कैसे हार गए तो हमारे प्रधान मंत्री सोचते हैं कि बाकी सब लोग biological गुजरात की जनता biological गांदी जी biological हिंदुस्तान के किसान मजदूर सब लोग biological और नरेंद्र मोदी non biological speaker जी ने speaker sir ने मुझे कहा ऐसे मत बोलिये मैंने का मैं थोड़ी बोल रहा हूँ ये तो प्रधान मंत्री बोल रहे थे मैं तो उनकी बात कर रहा हूँ speaker बिल्कु चुप हो गए बात तो सही है बात तो सही है ये राउल गांदी के शब थोड़ी है ये तो इंदुस्तान के प्रधान मंत्री के शब्द है non biological अब सोचिए वो वियक्ति जो अपने आपको non biological समझता है और देश की जनता को biological समझता है कि मतलब मैं यहां और बाकी जनता वहां वो गुजरात को विजन कैसे दे सकता है जो किसानों का दर्द नहीं समझ सकता मज़ूरों का दर्द नहीं समझ सकता diamond industry में जो काम करते हैं उनका दर्द नहीं समझ सकता non biological वियक्ति वो गुजरात को कैसे रास्ता दिखा सकता है नहीं दिखा सकता तो अब आपका काम है, गुजरात को विजन देना, गुजरात के युवाओं को, किसानों को, मजदूरों को, माताओं, बेहनों को विजन देना, कि भाईया हम आपके लिए ये करने जा रहे हैं, आपने हमारा मैनिफेस्टो देखा, हिला के रख दिया था PGP को, आपने देखा वैसा मैनिफेस्टो बनाना है, गुजरात के लिए, गुजरात की जनता से मिलकर, एक लाक लोगों ने हमारा मैनिफेस्टो बनाय था, वैसे ही हम गुजरात में, लाकों लोगों से पूछ कर अपना मैनिफेस्टो बनाएंगे, गुजरात को विजन देंगे, और फिर चुन दिल से धन्यवाद आकरी बात मैं कहना चाहता हूँ यहां जगनात यात्रा हुरी है आप सब को और जो यात्रा में भाग लेंगे आप सब को शुब कामनाई देना चाहता हूँ और दिल से दिल से प्यार देना चाहता हूँ आप सब का दिल से धन्यवाद, नमस्कार, जेहन, अब है मुद्रा, दरो मत, दराओ मत